Hello everyone, welcome to poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ carrom cake की रेसिपी। इस carrom cake को हम बनाएंगे आज बगैर फॉन्डेंट के। अक्सर हम केक तो बनाना चाहते हैं पर उसके लिए लगने वाले इंग्रेडिएंट्स हमारे पास अवेलेबल नहीं होते हैं। तो आज हम बनाएंगे इस केक को बिल्कुल घर के रखे सामानों के साथ। तो चलिए फटाफट से इस carrom cake को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कैरम के कॉइन्स बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर चार क्रीम बिस्किट लिए हैं। ये ओरियो वाले बिस्किट्स हैं। अब मैं इन बिस्किट्स को डाल दूंगी जार के अंदर हाथों से क्रश कर कर, और इसका हमें एक फ़ाइन पाउडर बनाकर तैयार करना है। हमें इन कुकीज़ से बनाना है कैरम के ब्लैक वाले कॉइन्स। तो यहाँ देखिए बहुत ही अच्छे से फ़ाइन पाउडर बनकर तैयार है। तो अब हम इसे डो बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चिल्ड दूध लिया है, ये नॉर्मल दूध है। इसके अंदर हमने शुगर और का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि कुकीज़ भी मीठे होते हैं, तो इसके अंदर हमें शुगर डालने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हमने प्लेन चिल्ड दूध से इसका डो बनाना शुरू किया है। तो यहाँ देखिए बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट और स्मूथ हमारा डो बनकर तैयार है। अब ये ब्लैक कॉइन्स का डो तो तैयार है। अब हम बना लेते हैं वाइट वाले कॉइन्स का डो। तो उसके लिए मैंने मारी बिस्किट लिए हैं टेन। इन्हें भी हम मिक्सर के जार में डाल देंगे हाथों से रफली क्रश कर कर, और इसका भी हम बना लेंगे एक फ़ाइन पाउडर, और इसे भी हम सेम उसी तरह डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने इसका बिल्कुल फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे भी हम ठंडे दूध के साथ अच्छे से गूंथ कर इसका डो बना लेंगे। इस तरह आप बिस्किट से होममेड फॉन्डेंट बनाकर घर पर केक डेकोरेट करते हैं तो खाने में भी बहुत बढ़िया लगता है। बहुत जनों को फॉन्डेंट का, मार्केट वाले फॉन्डेंट का टेस्ट पसंद नहीं होता है, उनके लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। जो लोग प्रोफेशनल बेकर्स होते हैं उनके पास तो फॉन्डेंट अवेलेबल होता है, पर हम जैसे लोग जो घर पर कभी कभार केक बनाते हैं उनके लिए मार्केट से फॉन्डेंट लाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसलिए हम आज इस तरह बिस्किट से फॉन्डेंट बनाना आपको बताएंगे। यहाँ मैं इस डो को छोटे-छोटे दो पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ, जिससे हम कलरफुल वाले कैरम के कॉइन्स बनाएंगे। यहाँ पर मैंने पिंक कलर डाला है कैरम की रानी बनाने के लिए, और दूसरे डो में हम डालेंगे ग्रीन कलर। यहाँ पर हम बनाएंगे कैरम का स्ट्राइकर। तो इसके लिए आप कोई भी कलर आपके पसंद का चूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर डाला है क्योंकि मैं बना रही हूँ ग्रीन कलर का स्ट्राइकर। तो देखिए यहाँ पर हमारे सारे डो बनकर तैयार हैं। सभी कलर के हम जो कॉइन्स बनाने वाले हैं उनके डो हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो यहाँ ले रही हूँ मैं एक बटर पेपर, इसके ऊपर मैं रख देती हूँ ओरियो बिस्किट वाला डो और इसे हम फ्लैटली बेल लेंगे। यहाँ पर मैंने बेलन से इसे बेल लिया है, बिल्कुल पतली रोटी की तरह हम इसे बेल लेंगे। और यहाँ ले रही हूँ मैं कटर।
हर किसी के पास कटर अवेलेबल नहीं होता है, इसलिए मैंने आज इसे कटोरी से बताया है। घर में रखी सबसे छोटी वाली कटोरी से हम बनाएंगे कॉइन्स। तो ये देखिए, इस तरह से हमें छोटे-छोटे कॉइन्स बनाकर तैयार करना है। हम बना लेंगे इस तरह से कॉइन्स। और यहाँ पर मैंने चार बड़े कॉइन्स भी बनाए हैं, जो कि हम बनाएंगे कैरम के होल्स, जो साइड में कॉर्नर में चार होते हैं। अब मैं ले लेती हूँ यहाँ पर पिंक वाला डो, जिससे हम बना लेंगे कैरम की रानी। इसे बटर पेपर पर रखकर हमने इसे बेल लिया और कटोरे से कट कर कर हमने इसकी कॉइन बनाकर तैयार कर ली। तो ये देखिए, हमारे कैरम की रानी बनकर तैयार है। अब मैं ले लेती हूँ ग्रीन वाला डो। इसे भी हम इसी बटर पेपर पर रखकर बेल लेंगे और इसे हम थोड़े से बड़े कटोरी से कट करेंगे, ताकि ये कैरम का स्ट्राइकर है जिसे हम थोड़ा सा बड़ा शेप में रखेंगे कॉइन से। तो यहाँ पर अब हम ले लेते हैं वाइट वाला डो और इसे भी हम इसी बटर पेपर पर रखकर अच्छे से बेल लेंगे पतली रोटी की तरह। और छोटे वाले कटोरी से हम इसे कट करेंगे और यहाँ हम बना लेते हैं वाइट वाले कैरम के कॉइन्स। तो ये देखिए, बहुत ही प्यारे से कॉइन्स बनकर तैयार हैं। यहाँ पर हमने सभी कॉइन्स को प्लेट में ले लिया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं और कर लेते हैं आगे की तैयारी। तो यहाँ ले रही हूँ मैं टू टेबलस्पून न्यूट्रल जेल, जो कि आपको बेकर शॉप में बड़ी आराम से मिल जाएगा। इसके अंदर मैं डाल देती हूँ four to five drop black food colour के और इसे अच्छे से मिक्स कर कर हम डाल देंगे इसे पाइपिंग बैग में। यहाँ पर मैंने छोटी सी पाइपिंग बैग घर में बनाकर तैयार की है। इसके अंदर हम इस जेल को डालकर पाइपिंग बैग बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने पाइपिंग बैग बनाकर तैयार कर लिए। तो अब चलते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पर मैंने स्क्वायर वाला केक बनाकर तैयार कर कर रख लिया है। ये बिल्कुल बेसिक वाली आइसिंग मैंने कर ली है। वीडियो बहुत लंबा जा रहा था, इसके लिए मैंने इसका वीडियो आपके साथ शेयर नहीं किया है। इसके पहले मैंने बहुत बार आपके साथ बेसिक वाले आइसिंग केक का वीडियो शेयर किया है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। whipped cream को आप कैसे व्हिप कर सकते हैं, परफेक्टली whipped cream कैसे व्हिप की जाती है, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखा है, उसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आप फटाफट से केक को डेकोरेट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बना लेती हूँ कैरम के बॉर्डर्स। तो यहाँ पर मैंने केक जेल जो ब्लैक कलर का हमने पाइपिंग बैग में भरकर तैयार कर लिया था, इसे ले लेते हैं और यहाँ पर पाइपिंग बैग से हम बॉर्डर्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह हम चारों बॉर्डर्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी चारों बॉर्डर्स बनकर तैयार है। तो यहाँ ले लेती हूँ मैं एक स्टिक, जिससे हम इस तरह से लाइन मारकर डिज़ाइन बनाएंगे। इस तरह करने से बिल्कुल परफेक्टली लाइन आ जाती है। यहाँ पर आप स्केल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आप कभी केक को डेकोरेट करते हो तो सबसे पहले आप इस पर कोई स्टिक से या फिर स्केल से मार्किंग कर लीजिए, इससे आपका केक बिल्कुल भी बिगड़ेगा नहीं। क्योंकि हमने whipped cream एक बार कर कर उसे सेट कर लिया तो उसके बाद अगर आप इसे हल्का सा भी टच करते हैं तो आपकी केक की फिनिशिंग ख़राब हो सकती है। तो यहाँ हमारी चारों लाइंस बनकर तैयार है, जिसके ऊपर हम स्ट्राइकर रखकर खेलते हैं। अब मैं बड़े वाले कॉइन्स कॉर्नर में रखकर कैरम के होल्स बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ देखिए हमारे चारों कॉर्नर्स के होल्स बनकर तैयार है। यहाँ पर मैंने पिंक कलर के छोटे छोटे बिल्कुल बिंदी की तरह छोटे छोटे कॉइन्स बनाकर ले लिए, जिसे हम इस तरह कॉर्नर में रख लेंगे और इससे हम केक की डिज़ाइन बना लेंगे। तो यहाँ देखिए carrom cake की डिज़ाइन बिल्कुल परफेक्टली बनी है। अब मैं ले लेती हूँ यहाँ पर एक स्टिक, जिससे हम इस तरह से लाइन मार लेंगे। बिल्कुल कैरम के ऊपर जिस तरह से डिज़ाइन होता है उस तरह से हम यहाँ पर केक के ऊपर डिज़ाइन बनाकर तैयार कर रहे हैं। अब हम केक के अंदर सेंटर में कैरम की डिज़ाइन बनाएंगे। उसके लिए मैंने एक बड़ी सी कटोरी से मार्किंग कर ली है और यहाँ बना लेंगे हम एक सर्कल ब्लैक से, और जो कि हमारे कैरम के अंदर होता है सेंटर, जहाँ हम सारे कॉइन्स रखकर गेम प्ले करते हैं। अब मैं रख रही हूँ बीच में पिंक कलर की छोटी सी कॉइन। अब हम सेंटर में ट्रायंगल्स बना लेंगे ब्लैक कलर से। तो यहाँ पर देखिए हमने प्यारे प्यारे से ट्रायंगल्स बनाकर कैरम का डिज़ाइन बनाने की कोशिश की है। तो ये लीजिए हमारे बिल्कुल सेंटर कैरम का बनकर तैयार है। तो अब हम रख लेते हैं कैरम के कॉइन्स। बीच बीच में रैंडमली हम इस तरह से कॉइन्स रखेंगे ताकि गेम खेलते हुए जिस तरह से कॉइन्स कैरम के ऊपर बिखरे होते हैं उसी तरह से हम ब्लैक और वाइट वाले कॉइन्स रखकर कैरम को तैयार करेंगे। अब मैं रख रही हूँ कैरम के ऊपर स्ट्राइकर, जिससे हम गेम खेलते हैं। यहाँ पर हमने रख दी है रानी, कॉइन्स की जो रानी होती है उसे भी हमने प्लेस कर दिया है। और ये लीजिए बहुत ही परफेक्ट हमारा केक बन चुका है। अब हम केक को कर लेते हैं बॉर्डर। तो यहाँ पर मैंने पाइपिंग बैग में रेड कलर डालकर इस तरह से पाइपिंग बैग को फिल कर लिया है। हमने whipped cream के अंदर कलर नहीं मिलाया है, वाइट whipped cream को हमने पाइपिंग बैग में रेड कलर डालकर फिल कर लिया और इस तरह से हम बॉर्डर बना रहे हैं। ऐसा करने से बॉर्डर के अंदर शेडिंग आती है, उससे केक बहुत ही प्यारा लुक देता है। तो यहाँ देखिए हमारा केक का बॉर्डर बहुत ही प्यारा सा बनकर तैयार हुआ है। यहाँ पर मैंने स्टार नोज़ल का इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो आपके पसंद का कोई भी नोज़ल लेकर केक की बॉर्डर बनाकर तैयार कर सकते हैं।
आप जब भी केक कभी केक की बॉर्डर बनाते हैं तो हो सके जब तक आप केक की बॉर्डर को बिल्कुल पतला सा रखिए, मोटे वाले नोज़ल से आप केक की बॉर्डर मत बनाइए। तो ये लीजिए हमारा carrom cake बगैर फॉन्डेंट के बनकर तैयार है। तो है ना बहुत ही आसान सा केक, बिल्कुल घर के रखे सामान से हमने इस केक को बनाकर तैयार किया है। तो कैसा लगा आपको हमारे बगैर फॉन्डेंट के carrom cake का आइडिया, हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। अगर आपको हमारा carrom cake अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.